Shriman Narayan ज्योतिष संस्थान में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे कि ऋण बाधा योग और इसका क्या उपाय है। आजकल ज्यादातर लोग ऋण से परेशान हैं, कर्जा ले लिए हैं, उतर नहीं रहा है, चाहे वो सरकारी ऋण हो चाहे पर्सनल किसी व्यक्ति से आप लिए हैं, तो कर्ज कर्ज होता है। कर्ज मानसिक टेंशन देता है, परेशानी देता है, हर समय आदमी टेंशन में युक्त रहता है। आइए हम बताते हैं जन्मपत्री में कौन से ग्रह कहाँ हों तो कर्ज का योग बनेगा और इसका क्या उपाय करना चाहिए। छठवें भाव में शनि अगर मंगल के साथ बैठा हो तो निश्चित ही कर्ज आपको लेना पड़ेगा और जल्दी आप उतार नहीं पाएंगे। छठवें, आठवें, बारहवें घर में धनेश, खष्टेश, छठवें भाव में स्वामी की दशा अगर चल रही हो तो कर्ज जरूर हो जाएगा। धनेश लाभेश अच्छे अगर नहीं है तो भी कर्ज ज्यादा हो जाएगा। यानी कर्ज के लिए आप छठवां घर देखिए, छठवें घर का मालिक अगर अच्छी स्थिति में नहीं है, अस्त है, बकरी है, शत्रु के गृह में बैठा हुआ है, तो निश्चित ही कर्ज होगा। छठवें घर का मालिक अगर राहु शनि मंगल के साथ हो तो भी कर्ज होगा। छठवां, ग्यारहवां और बारहवां भाव भी कर्जा को दर्शाता है, परेशानी को दर्शाता है, टेंशन को दर्शाता है। अगर बारहवां भाव मजबूत है तो लग्जरी सुविधा के लिए आप कर्ज लेंगे। यानी कर्ज कहां लेंगे? अगर बारहवां भाव आपका मजबूत हो तो इसका मतलब आप लग्जरी सुविधाओं के लिए, विवाह शादी के लिए या कोई गाड़ी खरीदने के लिए, मकान खरीदने के लिए ही कर्ज लिए हैं। अगर आठवां भाव मजबूत हो तो व्यक्ति रोग दवा में, किसी की तबीयत खराब हो गई, दवा के लिए आपको कर्ज लेना पड़ा, किसी का ऑपरेशन हुआ, कर्ज लेना पड़ा, किसी के एक्सीडेंट हो गया, कोई बड़ा दिक्कत आ गई शरीर से, तब आपको कर्ज लेना पड़ा। ग्यारहवें भाव का स्वामी अग्नि तत्व राशि या वायु तत्व की राशि में हो तो व्यक्ति बिना जरूरत कर्जा ले लेता है। अगर एकादश घर का स्वामी अग्नि तत्व या वायु तत्व की राशि में हो तो बिना जरूरत कर्जा ले लेंगे और आपकी कर्जा लेने की आदत पड़ जाती है, कर्जा लेने की आदत पड़ती है और जल्दी आप देना नहीं चाहते। गुरु चंद्र बुध शुक्र अगर शुभ होते हैं तो कर्ज जल्दी खत्म हो जाता है। अगर जन्मपत्री में बुध, शुक्र और चंद्रमा, गुरु ये चारों ग्रह शुभ स्थिति में हो, उच्च के हो, मित्र हो, तो कर्जा या खष्टम पे, अष्टम पे, द्वादश पे इनकी दृष्टि पड़ रही हो तो कर्जा जल्दी खत्म हो जाएगा। छठवें भाव का स्वामी मजबूत हो तो कर्जा चुका लेने की क्षमता आ जाती। कर्जा तो आप लेंगे लेकिन जल्दी चुका ले पाएंगे। छठवें घर में शुभ ग्रह हो तो भी कर्जा आप जल्दी चुका लेंगे। छठवें घर से मंगल का संबंध हो तो कर्जा चुकाने में समय लगता है।
छठवें भाव से शनि का संबंध हो तो कर्जा चुकता ही नहीं, मुश्किल हो जाता है। आप जैसे ही उसका ब्याज देंगे फिर वह बढ़ता रहेगा। आप उसका देने के लिए करेंगे तो कोई और काम आ जाएगा, इसलिए आप दे नहीं पाएंगे। राहु केतु का छठवें घर से संबंध हो तो, और बुध भी अगर आपका खराब हो तो व्यक्ति कर्जा चुकाना ही नहीं चाहता। विशेषकर छठवें घर से राहु का संबंध हो तो कर्जा आसानी से तो मिल जाता है, लेकिन ऐसा व्यक्ति छल प्रपंच से मारकर बैठ जाता है और देना नहीं चाहता। शनि मंगल का संबंध, अगर शनि और मंगल का संबंध छठवें घर से हो तो कर्जा के वजह से अपमानित होना पड़ता है। ऐसी स्थिति में व्यक्ति अपमानित होगा और सुसाइड करने तक की सोच लेता है। और कभी-कभी किसी भी शुभ ग्रह की दृष्टि अगर खष्टम पे या शनि मंगल पे न हो तो व्यक्ति सुसाइड कर भी लेता है। जन्म पत्री में अगर बुध खराब हो तो भी कर्जा हो जाता है। वास्तु से उत्तर दिशा अगर खराब हो, आपके घर में उत्तर दिशा अगर खराब हो, ज्यादा वहां पर कूड़ा कबाड़ रखते हो तो भी आपके ऊपर कर्जा हो जाएगा। तो उत्तर दिशा में तुलसी का पेड़ अगर बार बार सूख जाता हो तो भी आपका बुध खराब है, इससे भी कर्जा होता है। घर का पश्चिम दिशा खराब हो तो भी पैसा टिकता नहीं और कर्ज हो जाता है। ईशान कोण में टॉयलेट का होना, पश्चिम या वायव्य कोण में टॉयलेट का होना, यह भी कर्जे का संकेत है, ऋण बाधा का संकेत है। पानी का टपकना, बर्बाद होना, टूटी खराब होना, टंकी से पानी लीक होना, यह भी कर्जा को बढ़ाता है। दो छह दसवें राशियां यानी वृष, कन्या और मकर राशियां ये जहां बैठे उस घर या कार्य के लिए कर्जा लेना पड़ता है। यानी वृष राशि, कन्या राशि और मकर राशि, जन्म पत्री में ये राशियां जहां हो उस कार्य के लिए, अगर ये राशियां चतुर्थ में हो तो आपको प्रॉपर्टी खरीदने के लिए कर्जा लेना पड़ेगा, दसम हो तो बिजनेस के लिए या पिता के लिए खर्च करने के लिए पैसा लेना पड़ेगा, सप्तम में हो तो विवाह पत्नी के लिए, इसी तरह देखा जाएगा। मंगल शनि का कर्ज न लें तो मंगल अगर शनि खराब है और कर्ज ले लें तो जल्दी उतरता नहीं है। बुध को कर्जा यानी आपको मंगल शनि को कर्जा न लें, नहीं तो जल्दी उतरेगा नहीं। बुध को कर्जा जरूर लें, यह जल्दी उतर जाता है। मंगल को कर्जा जरूर चुकाएं, अगर आप कर्जा लिए हैं तो मंगलवार को चुकाएंगे तो जल्दी आपको कर्जा फिर दोबारा नहीं लेना पड़ेगा। ऐसा अगर, अगर आप करते हैं। अगर आप कर्जा हो गया है, दिक्कत आ रही है, तो क्या कुछ उपाय बताते हैं करिए जिससे आपका कर्ज उतर जाएगा। पक्षियों को मूंग का दाना अगर आप शुक्रवार के दिन पक्षियों को मूंग का दाना बुध नहीं शुक्रवार के दिन अगर डालते हैं उससे भी कर्जा समाप्त हो जाएगा। गजेंद्र मोक्ष का पाठ करने से भी कर्जा मुक्त हो जाएगा। चीनी या भूरा पेड़ के नीचे डालने से भी कर्जा समाप्त हो जाएगा। यह कार्य प्रतिदिन करना चाहिए। गजेंद्र मोक्ष का भी पाठ प्रतिदिन करना चाहिए। गन्ने के रस से भगवान लक्ष्मी, भगवान शिव अगर इनका विधिवत अभिषेक करते हैं तो भी कर्जा समाप्त हो जाएगा। प्रतिदिन कनकधारा स्रोत का पाठ करें। संपुटित श्री सूक्त का पाठ करने से भी ऋण बाधा दूर हो जाती है। आपको यह वीडियो जैसा लगे कमेंट करके बताइए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। Shriman Narayan.